हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? गाइस, यदि आप डीएलएड कोर्स करने के बाद गवर्नमेंट स्कूल में प्राइमरी teacher बनना चाहते हैं क्लास फर्स्ट टू फिफ्थ के लिए, तो गाइस डीएलएड कोर्स करने के बाद आपको और कौन कौन सा एग्जाम पास करना होगा teacher बनने के लिए, आज की इस वीडियो में गाइस हम कंप्लीट प्रोसेस समझने वाले हैं। सभी स्टेट्स के बारे में आज की इस वीडियो में आपको बताऊंगा, ठीक है ना। बिहार के बारे में बताऊंगा एंड दिल्ली के बारे में, यूपी के बारे में भी आपको बताने वाला हूँ। तो देखो गाइस, जब आप डीएलएड कोर्स में एडमिशन ले लोगे, ठीक है ना, जब आप डीएलएड सेकेंड ईयर में जाओगे तो उस टाइम पे दोस्तों आप जो है ना सीटेट का पेपर वन एग्जाम दे सकते हैं प्राइमरी क्लासेस के लिए। अब गाइस देखो, सीटेट का ये जो एग्जाम होता है ना, ये साल में दो बार होता है। अब सीटेट का एग्जाम इसलिए होता है गाइस क्योंकि आज से अगर 10 साल पहले की बात करें तो सीटेट एग्जाम नहीं होता था। पहले गवर्नमेंट स्कूल में जो सिलेक्शन होता था ना teacher का, ये होता था गाइस आपका मैट्रिक, इंटर एंड डिप्लोमा में जो आपने नंबर लाए हैं ना, इन तीनों को प्लस करके आपका मेरिट बनता था और जिनका अच्छा नंबर बनता था उनका सिलेक्शन होता था। लेकिन होने क्या लगा गाइस, लोग डिप्लोमा में जो है ना पैसे देकर जो है कॉलेज वाले को नंबर बढ़ा लेते थे। तो ऐसे में गाइस हुआ काफ़ी ज़्यादा धांधली होने लगा, सब बच्चे तो पैसे नहीं दे सकते हैं, ऐसे में अमीर अमीर लोग ही दे सकते पैसे। तो ऐसे में क्या हुआ कि सीबीएसई ने सीटेट एग्जाम ला दिया, ठीक है ना, ये 2011 की बात है। उसके बाद गाइस अगर आप गवर्नमेंट स्कूल में teacher बनना चाहते हो तो डीएलएड तो करोगे ही, अब आपको सीटेट का पेपर वन एग्जाम भी पास करना होगा। अब सीटेट में बस पास होना जरूरी होता है। अब सीटेट जिसका एग्जाम पास है वही वैकेंसी आएगी गवर्नमेंट स्कूल में, तो उसके लिए फॉर्म भर सकते हैं। जिनका पास नहीं है, डीएलएड कर रखे हैं, तो कोई कुछ नहीं होगा उसका। अब गाइस आपको मैं बताता हूँ कुछ स्टेट्स ऐसे जैसे बिहार में, बिहार में जैसे आज से दो साल पहले क्या होता था, बीपीएससी teacher का एग्जाम नहीं होता था, 2023 से स्टार्ट हुआ है अगस्त से। बिहार में दो साल पहले क्या होता था, आपका इंटर और आपका डिप्लोमा और सीटेट में जो आपने नंबर लाए हैं, इन तीनों को प्लस करके आपका मेरिट बनता था और जिनके अच्छे नंबर बनते थे उनको उनका सिलेक्शन होता था, ये होता था। बट गाइस बिहार में भी जो है सीटेट में धांधली होने लगा, कुछ लोग जो है सीटेट में पैसे दे देकर नंबर बढ़ा लेते थे। तो ऐसे में गरीब बच्चे तो उतना पैसा होता नहीं है, पाँच पर दस दस लाख, दो दो लाख, तीन तीन लाख, तो फिर बीपीएससी ने teacher का एग्जाम ला दिया। अब गाइस जो सीटेट पास कर लेंगे उसको फिर बीपीएससी teacher का एग्जाम देना होगा। अब उसमें जो नंबर लाएंगे अच्छे कट ऑफ के अकॉर्डिंग, तभी उनका सिलेक्शन होगा। तो ये सारा प्रोसेस है, मतलब टाइम टू टाइम जो है एग्जाम बढ़ाते गए, पैसा स्टूडेंट का खर्चा होता जाएगा, टाइम लगता जाएगा, ये चीजें हैं, ठीक है ना। तो अब आपको प्रोसेस पता चल गया, डीएलएड करोगे प्राइमरी के लिए सीटेट का पेपर वन एग्जाम पास करोगे, उसके बाद कोई सा भी वैकेंसी आता है प्राइमरी क्लासेस के लिए, जैसे केंद्रीय विद्यालय में हो गया, दिल्ली में डी ट्रिपल एस भी हो गया, यूपी में सुपर टेट हो गया, अगर वहां पर अलाउ करते हैं अदर स्टेट्स के बच्चों को तो फायदा मिल जाएगा। बिहार में तो सब ऑल इंडिया को अलाउ कर दिया गया है। बिहार में teacher बनना चाहते हो तो BPSC TRE one, TRE one नहीं सॉरी, बीपीएससी टीआरई पीआरटी का वैकेंसी आएगा तो आप उसके लिए एलिजिबल हो जाओगे। अपर प्राइमरी सिक्स टू एट के लिए डीएलएड वाले भी एलिजिबल, अगर आप ग्रेजुएशन कर लेते हो, सीटेट का पेपर टू एग्जाम पास कर लेते हो तो उसके लिए आप फॉर्म भर सकते हो। सब्जेक्ट कॉम्बिनेशन मैच होना चाहिए। अब सब्जेक्ट कॉम्बिनेशन क्या होता है इसके रिगार्डिंग वीडियोज में आपको सेंड कर दूंगा, लिंक मिल जाएगा आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। तो प्रोसेस आपको पता चल गया, ठीक है। सो थैंक यू दोस्तों, नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं।